आंसुओं से भरी रही करण और रिधिमा की विदाई। एक इंसान ऐसा नहीं था जिसकी आंखों से आंसू नहीं छलका जब ये कपल, ये कनेक्शन घर छोड़कर जा रहा था। आखिर ऐसे कैसे इतना प्यार बटोर लिया रिधिमा करण ने, जानते हैं इस वीडियो के अंदर। Hello, this is Lisa Gangwani. ये रिधिमा ही थी जो दूसरों की तकलीफ देखकर खुद आंसू बहाने लगती थी। ये रिधिमा ही थी जो हर किसी के दिल का हाल समझने की कोशिश करती थी। ये रिधिमा ही थी जो किसी से लड़ने से डरती थी। ये रिधिमा ही थी जो कि घर के अंदर सभी का ख्याल रखती थी। और करण ने तो सभी को अपना छोटा भाई बहन बना लिया था, सभी के साथ एक बहुत ही प्यारा सा बॉन्ड बना लिया था। और करण को सभी लोग बहुत रिस्पेक्टफुल नजरों से देखते थे। और ऐसे कनेक्शन का जब घर से एलिमिनेशन का समय आया तो सबकी आंखें नम हो गई। जी हाँ, करण रिधिमा को आ, कम वोटों के आधार पर घर से एलिमिनेट तो किया गया, लेकिन लोगों के दिलों से एलिमिनेट नहीं कर सकते हैं हम लोग, क्योंकि उन्होंने इतना सारा प्यार जुटा लिया है अपने लिए। बता दें आपको कि जब करण और रिधिमा का एलिमिनेशन हो रहा था, everybody was in tears, everybody was literally crying, क्योंकि वो इतना बेहतरीन ढंग से घर के अंदर रहे हैं, लोगों के साथ कनेक्ट किया है, दिल से दिल तक कनेक्ट किया है। रिधिमा का, करण का, सभी के साथ इतना प्यारा कनेक्शन था कि शायद ही किसी के मन में उनके लिए बिटर फीलिंग्स हों। प्रतीक के साथ दोनों की झगड़े हुए थे, दोनों की झड़पें हुई थी, लेकिन रिधिमा ने जैसे जाके प्रतीक से सॉर्ट आउट कर लिया था, तो वहीं करण ने प्रतीक को अपना छोटा भाई बना लिया था। बाकी लोगों के साथ भी जहां झड़पें हुई थी तो करण और रिधिमा ने सभी के साथ अपने बॉन्ड को एमिकेबल रखा। एंड दिस इज वाई उनके जो एलिमिनेशन के समय आंसू बहे हैं वो उसी का रिजल्ट थे, उनके प्यार का रिजल्ट थे, उनके अच्छे परफॉर्मेंस का रिजल्ट थे, उनके कनेक्शंस का रिजल्ट थे। And we just love them for how they were in the show, and we just love them for how gracefully they went out of the show. तो आप लोग क्या कहना चाहेंगे इस कनेक्शन के बारे में जिसका एलिमिनेशन तो हो चुका है, लेकिन लोगों के दिलों में इन्होंने ऐसी छाप छोड़ी है that people still love them and still want them back on the show. लिख दीजिए जल्दी से कमेंट सेक्शन में। बाकी हमारे चैनल के साथ जुड़े रहिए, और भी खबरें हैं लगातार ऐसी आप तक हमेशा पहुंचाते रहेंगे।